अब हम आते हैं question number 1 के 7th part के उपर और 7th part ये हैं कि 2x over 2x plus 5 is equal to 2 over 3 minus 5 over 4x plus 10 और साथ ये condition लिखे हुए इसे पिछले question में condition बताई नहीं थे लेकिन आखिर में मैं इसका solution बताया था तो x cannot be equal to minus 5 over 2 ये condition given है अब हम इसको solve करते हैं तो 2x over 2x plus 5 is equal to इन दोनों का LCM हम लेंगे तो एक हमारे पास 3 है और दूसरा 5 के नीचे 4x plus 10 है तो दोनों हम LCM मेरेक लेते हैं तो 3 multiply 4x plus 10 अब असान तरीका ये हैं कि ये 4x plus 10 जो है ये 2 के साथ multiply करेंगे 4x plus 10 2 के साथ multiply हुआ और यहां पर ये 3 multiply करेंगे 5 के साथ तो minus 3 और 5 को multiply किया तो ये आ जाता है 2x over 2x plus 5 is equal to ये 2 multiply करें बिरेकर खतम करके 248x plus 210 के साथ multiply हो जाएगा और minus ये 15 आ जाता है और इसी तरह इस तरह इस तरह को भी हम multiply कर देते हैं आसान हो जाएगा तो 3, 4 is 12x plus 30 अब हम इसको plus minus करते हैं तो ये आ जाता है 2x over 2x plus 5 is equal to 8x 20 minus 15 to 5 over 12x plus 30 अब हम cross multiply करेंगे cross multiply करते हैं तो 2x multiply होगा 12x plus 30 के साथ और इस तरह से यहाँ पर 2x plus 5 ये ब्रेकट में लेकना जरूरी है multiply करेंगे 8x plus 5 के साथ ये ब्रेकट लगाना जरूरी क्योंकि single term नहीं दो term अपस में multiply हो रही है अब ये आ जाता है 2x multiply होगा 22x multiply होगा पहले 12x के साथ तो ये आ जाता है 24x square x और x multiply हो जाएंगे पिर 2x 30 के साथ multiply होगा तो यह आज़ाता है 2 multiplied by 30 के साथ है आज़ाता है 60X अब आते हैं यहाँ पर 2X multiplied होगा पहले 8X के साथ तो 2, 8, 16X square और इसी तरह यह 2X 5 के साथ multiplied होगा तो 5, 2, 10X अब यह 5 के बारी है अब यह 5 पहले 8X के साथ multiplied होगा तो 40X और अब यह 5 और 5 multiplied होजाएंगे तो 25 तो अब यह आज़ाता है 24X square plus 60X is equal to 60X square अब यह दोरों plus होजाएंगे 10X और 40X तो यह आज़ाता है 50X plus 25 अब सब टर्म्स को एक साथ भी पेज़ दें तो 24X square minus 16X है लाइक टर्म्स को एकटा लग दिया plus 60X minus 50X और constant plus 25 है minus 25 होजाएंगे तो अब यह हम minus कर देंगे 24 से हम minus करेंगे 16 तो यह हमारे पास आज़ाता है 8 X square और इस तरह 60X से 50X minus हो जाएगा तो 10X minus 25 is equal to 0 अब हमने क्या करना है factorization हमने करनी है factorization का तरीके कार क्या है कि सबसे पहले हमने minus 25 को 8 के साथ multiply कर देना है तो minus 25 को जब हम 8 से multiply कर देंगे तो यह आ जाता है 200 तो यह आ जाता है 200 यह माइनस 200 आ जाता है अब यह minus 200 आ जाता है यह plus 10X है इसके साथ हम को यह multiply कर देंगे अगर हम देखें डिरेक्ली हमें जहन में आ जाता है कि अगर 20 और 10 को हम multiply कर देंगे तो 200 आ जाता है लेकिन हमें minus 200 चाहिए तो इसके साथ हम minus रगा देंगे तो minus 200 इससे आ जाता है तो अब हम लिख लेते हैं 8x square plus 10x के बज़ाएं हम लिखेंगे plus 20x minus 10x और आखिर में minus 25 is equal to 0 अब इन दोने में से क्या का मनाता है एक 4 का मना रहा है और एक x का मना रहा है तो 4, 2, 0, 8 x रह गया 4, 5, 0, 20 x चला गया और यहां पर minus 5 हम का मना ले सकते हैं तो minus 5 का मना ले लिया 5, 2, 10 x रह गया minus plus हो जाएगा क्योंकि minus 5 का मना ले लिया और 5, 5, 0, 25 is equal to 0 अब bracket में जो factor है वो का मना है दोनों में same है तो 2x plus 5 का मना लिया तो यहां पर रह गया 4x और यहां बने गया minus 5 equal to 0 either 2x plus 5 is equal to 0 तो 2x is equal to minus 5 तो x is equal to minus 5 over 2 एक अंसर हमारा यह आ जाता है और दूसरा अंसर 4x minus 5 is equal to 0 तो 4x is equal to 5 तो x is equal to 5 के नीची 4 डिवाइड हो जाएगा तो अब यह हमारे दो अंसर आ जाते अब हमने डिसाइड करना है कि हमारा अंसर कौन सा वाला टीक है अगर हम बुक की कंडिशन में देखेंगे उपर जो मैंने कंडिशन लिखी वी है तो उसमें लिख़एगा है कि x cannot be equal to minus 5 over 2 सो हमारा यह जो अंसर है यह वाला तो यह हमारा अंसर नहीं हो सकता है क्योंकि कंडिशन में गिवन है कि x cannot be equal to minus 5 over 2 सो हमारा final answer क्या है final answer हमारा x is equal to 5 over 4 अब हम आते हैं question number 1 के 8th part की उपर which is 2x over x minus 1 plus 1 over 3 is equal to 5 over 6 plus 2 over x minus 1 और साथ condition लिखी हुई है कि x cannot be equal to 1 अब हम इसको solve करते हैं तो सबसे पहले left hand side पे x minus 1 और 3 इन दोनों का LCM हम लेंगे तो जो कि आज़रत है हमारे पास 3x minus 1 यह LCM तो यह 3 2x के साथ multiply होगा और इस तरह x minus 1 इस 1 के साथ multiply होगा तो प्लस 1 के साथ x minus 1 is equal to यहाँ पर LCM आ जाएगा 6 और x minus 1 LCM आ जाएगा तो यह 5 और x minus 1 multiply हो जाएंगे प्लस 2 और 6 आपस भी multiply हो जाएंगे अब उपर वाले brackets हतम कर दें तो यह आ जाता है 3 2s are 6 x plus 1 multiply होगा तो x minus 1 अच्छा इससे पहले आप गर आप देखे x minus 1 यहाँ पर नीचे है और वहाँ पर भी नीचे मुझूद है तो यह दोरों directly हम cancel out कर सकते हैं अच्छा तो अब यहाँ पर हमारे पास नीचे रह गया है 3 is equal to 5 multiply कर दें तो 5 x minus 5 और यहाँ पर 2 और 6 multiply हो जाएंगे तो 12 और नीचे 6 मुझूद है तो यह आ जाता है 6 x plus x 7 x minus 1 over 3 is equal to तो 5 x minus 5 plus 12 से आ जाता है plus 7 over 6 अब हम cross multiply कर देंगे तो यह आ जाएगा 6 7 x minus 1 के साथ multiply हुआ इस तरह 3 multiply होगा 5 x plus 7 के साथ तो 6 multiply कर दें 42 x minus 6 is equal to 3 multiply कर दें 15 x plus 21 x वर इस terms को एक साइट पर रेखें तो minus 15 x हो जाएगा इदर आके इस साइट पर plus 21 है minus 6 इदर आके plus 6 हो जाएगा तो यहाँ पर हम minus कर देंगे 42 से 15 minus करेंगे हमारे पास आ जाता है 27 x और यहाँ पर इन दोनों को plus करेंगे तो 27 तो अब 27 उस साइट पर जाके यह वाला 27 दूसरे साइट पर जाके डिवाइड हो जाएगा तो x is equal to 27 divided by 27 तो cutting हो जाएगी तो x is equal to 1 यह हमारा अंसर तो आगे solution से लेकिन उपर condition में क्या given है condition में यह given है कि x cannot be equal to 1 सो हमारा अंसर क्योंकि 1 आ रहा है और कोई अंसर है नहीं सो हम यह कहते हैं कि this solution is not possible सो मैं कहता हूँ no solution इस question का कोई solution नहीं है no solution क्योंकि हमारा जो answer आ रहा है यह valid answer नहीं है क्योंकि condition में यह लिखा हुआ है कि x cannot be equal to 1 अब next part के उपर आते हैं question number 1 के 9th part के उपर which is 2 over x square minus 1 minus 1 over x plus 1 is equal to 1 over x plus 1 और condition में यह लिखा हुआ है कि x cannot be equal to plus minus 1 यनि 1 plus 1 और minus 1 हमारा answer नहीं होना चाहिए अब काम असान कर देते हैं कि यहां पर इसको हम लिख सकते हैं to x square minus 1 x square minus 1 को हम लिख सकते हैं x square minus 1 square this is like a formula a plus b into a square minus b square so a plus b into a minus b तो हम लिख सकते x plus 1 into x minus 1 तो यहां पर x square minus 1 की जगा लिखते हैं x plus 1 into x minus 1 is equal to 1 over x पहले का लिखा हुआ x plus 1 लिखा हुआ है और दूसरा वालगी मैं इधर लेके आता हूँ 1 over x plus 1 अब 2 over x plus 1 into x minus 1 is equal to x plus 1 जो है यह LCM आ जागे हैं दोनों का तो उपर क्योंकि दोनों की नीचे x plus 1 x plus 1 है तो इल सेम है तो 1 plus 1 ही आ जाएगा तो हमारे पास आ जाता है 2 over x plus 1 into x minus 1 is equal to 2 over x plus 1 अब यहां पर हमें नजर आ रहा है कि x plus 1 दोनों साइड मुझूद है नीचे तो हम x plus 1 और x plus 1 को cancel out कर सकते हैं तो हमारे पास आ जाता है 2 over x minus 1 which is equal to क्या रहा गया है 2 अब हम cross multiply कर देंगे तो यह 2 x minus 1 is equal to 2 cross multiplication हो गई तो 2 x minus 2 is equal to 2 अब 2 x minus 2 minus 2 जो constant है दूसरे साइट पर बेज दूँँगा तो 2 plus 2 हो जाएगा तो x is 2 x is equal to 4 तो x is equal to यह 2 दर जाके डिवाइड हो जाएगा तो यह cutting हो जाएगे तो x is equal to 2 हमारे पास अंसर आजाता है x is equal to 2 अब आते हैं last part of question number 1 which is the 10th part this is equal to 2 over 3 x plus 6 is equal to 1 over 6 minus 1 over 2 x plus 4 और condition में लेका हुआ है कि x cannot be equal to minus 2 तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं LCM लेना चाहते हैं तो यह आजाएगा 2 over 3 x plus 6 is equal to अब हम क्या करेंगे यहाँ पर LCM लेंगे तो LCM में हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पर 6 और 2 x plus 4 यह LCM असान तरीका है वैसे तो कामल भी आ जाता है लेकिन हम डारे के इनको कामल लेक सकते हैं कि यह नबर और यह वाला जो फेक्टर है इनको हम दोनों मिलाके LCM ले सकते हैं तो अब यह 1 के साथ मल्टिप्लाय होगा 2 x plus 4 और इस तरह 6 1 के साथ मल्टिप्लाय होगा तो मैनस 6 अब 2 over 3 x plus 6 is equal to ब्रेकर खतम करेंगे तो 2 x plus 4 minus 6 over 6 2 x plus 4 अब यह आजाएगा 2 over इस नीचे से 3 कॉमल ले सकते हैं तो यह आजाएगा x plus 2 is equal to यह हमारा 2 x plus 4 minus 6 है तो यह आजाएगा 2 x minus 2 क्यूंके 4 plus 4 minus 6 से minus 2 आजाता है और यहाँ पर 6 पहले से मुझूद है और 2 कॉमल ले लेता हूँ 2 कॉमल ले लेता हूँ तो यह आजाएगा x plus 2 अब इसका फाइदा यह हुआ हमें के x plus 2 और x plus 2 दोनों नीचे है cancel out होगे तो अब बचता है हमारे पास 2 over 3 मज़िद cutting हो सकती है लेकिन मैं ज़्यादा complication में नहीं पढ़ता तो यह आजाता है 12 अब cross multiply कर दें यह और यह हम आपस में cross multiply करेंगे तो यह आजाता है 3 2 x minus 2 और यह 2 multiply होगा 12 के साथ cross multiplication हो गए अब यह bracket खतम कर देंगे तो यह आजाता है 6 x minus 6 is equal to 24 अब 6 x 24 plus 6 हो जाएगा 6 x is equal to 30 x is equal to 30 divided by 6 6 x is equal to 5 तो यह हमारा final answer तो अँवा आजाएगा आजाएगा 5 तोस